इस वक्त के बड़ी और एहम जानकारी सामने आ रही है माराथा औरक्षन को लेकर जहां मनुज जारंगे ने अपना अंशन इस्थगित कर दिया है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सरकार को एक महीने की महलत दी है और आठ जून से ये भूख खड़तार चल रही थी जि इसके बाद ये पैसला लिया गया है और मराथा अरक्षन को लेकर ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे है मनुज जारंगे ने अंशन को स्थगित कर दिया है मतादे के 8 जून से ये भूख खड़तार की शुरुवात की गई थी जिसके बाद आज इस अंशन को स्थगित किया गया है और सरकार को एक महीने की महलत दी गई है ये बड़ा अपडेट आपको बता रहे है इसने पहले भी कई बार मनुज जारंगे ने मराथा अरक्षन को लेकर अंशन किया था और एक बार फिर लोकसभा चुनाफ के बाद 8 जून को उन्होंने इस अंश अरक्षन भी अब उस्थगित कर दिया गया है और इस खबर पर तमाम जौनकारी के साथ महरास्ट उसे स्टेट है मंगला वागी जी मराथा अरक्षन को लेकर लगातार आट जून से अंशन चल रहा था और मनुज जारंगे ने अंशन को उस्थगित कर दिया है इसको लेकर उनकी तब्रियत भहत खराफ हो गती लेकर जो कलेक्टर है जालना रिष्टिक के वहाँ मेडिकल टीम लेकर पहुचे थे लेकिन कल उन्होंने कोई भी मेडिकल ट्रिक्मेंट लेने से इंकार कर दिया था जरांगे पाटी ले कहा था जब तक महराथा आरक्षन नहीं मिलता मैं अपना अंशन नहीं खतम करूंगा लेकिन आज कुछ ऐसी परिष्टिचा सामने आगी कि आज दोपेर को तुबह जो महराश्टर के विरोभी डल के लेता है अंबादा जालना पोच चुके जहां पर उनका अंसर चर रहा है अंसर वाही सराटी मैं वहाँ जा पूचे औ और उन्होंने भी उनको रिक्वेस्ट की थी जरांगे पातिल को अपना अंशन सगीत कर दे मैं सरकार से गुजारिश करूंगा कि मराथा को आरक्षन जल से जल लागू किया जाए लेकिं जरांगे पातिल कुछ भी कहने के सिती में नहीं थे उनका यही कहना था जिमराथा आरक्षन मिलना जी है मराठाaldोगों के इमराथा सिमाज को अरकषन मिलना जी है ऋ भी संहल मिलना दे नहीं है उसके बाद दुपेर को महाराच सच मंत्री है, सब्बूराच देशा ही, वो भी अंतर वाली सराके में जहाँ पूछे, उन्होंने भी रिक्रेस्ट की जरांगे पातिल से वहाँ आप अपका अंशन सजीच कर दे जी, उनके सब लगा कर बात्चीच कर रही थी सब्बूराच जरांगे पातिल अपना अंशन सजीच करने के लिए मान गये हैं, लेकिन उन्होंने सरकार के सामने एक मेहने की महलब दी है कि आप 13 जुलाई तक महराच सच आरक्षन लागू कर दीजिए, समुराच जरांगे का कहना एफास की, दो मेहने से कोड़क कंड़क महाराच इसलिए हम लोग मराचा अरक्षन के लिए कुछ तैयारिया, कुछ दिसिजन नहीं ले चुके हैं, अभी जरांगे दिया है, ये कहा है कि 13 जुलाई सक आप मराचा अरक्षन के बारे में कुछ नियोठोस निर्ने लेलिजे कुन अंतिन पेसला आपको महाराच से सरकार को करन चाहिए, इस बात पर उन्होंने अभी एक महने के लिए अपना अंशन रोग दिया है, वहीं मंगला जी अगर बात करें तो लोग सभा चुनाव में भी जो मराठा अरक्षन को लेकर अंशन था, उससे असर देखने को मिला, क्योंकि कई जगा जो महायुती है, उसको हार का स मराठा वर्थ के समझ रोमिनिक्स करता है, उसका असर चुनाव में देखना पड़ा है, जो महायुती के उमेदुआर थे, जैसे पंकजा मुंडे है, और दुसरे उमेदुआरे उसको अपना चुनाव इसमें हार चुके थे, इसको परिनाम मराठा अरक्षन लोग सभा चु मुष्वा पाइब करें तो महाराष्ट जो फिदाल सभा का चुनाओं होने वाला है। मैंने के बाद पाइव उनको हराऊंगा। पांगला जै सरकार को एक महिने की महलत दी गई है क्या लगता है आगे मराथा अरक्षन को लेकर क्या कूछ एहम कदम उठाए जा सकते हैं अगर इनकी मांगी पूरी नहीं होती तो देखिए महराठा आरक्षन की मांगे नहीं पूरी होती है तो महराठा आरक्षन को लेकर जो अंशन करे या अंगोलन करे जरांगे पाटी बहुत बड़ा कदम उठा सकते हैं उसको विधान सबा आने वाले विधान सबा में दिखाई दे सकता है क्योंकि पाट मेने के बाद महराठा विधान सबाल चुनाओ है और उनकी मांग है कि एक मेने में दिया जाए ऐसा देखा जाए तो एक मेने में महराठा आरक्षन देने का महाराठा सरकार में जो हल्चे चल रही है उसको लेकर ऐसा दिखाई दे रहा है कि महाराचा अरक्षन देना महाराच सरकार के लिए मुसीबत खड़ी पड़ा हो सकती है तो महाराचा अरक्षन लेकर अभी तो महाराच सरकार में युकी में हलचल चल रही है को एक महने में महराथा आरक्षन देना कोई भी सरकार के लिए पॉसिबल ही नहीं, सबसे पहली बड़ी महराथा आरक्षन को लेकर और एक बाद मनो जरांगे पातिल में सामने रखी है जो किंदे कमिटी बनाई गई थी महराथा आरक्षन को लेकर ऐसा जरंगे पातिल ने उनसे पार सामने अश्वासन रखा है मंदल ने मुलाकात की आश्वासन दिया जिसके बाद अब सरकार को एक महीने की महलत दी गई है और मनो जरंगे ने अंशन को भी स्थागित कर दिया है राजनीती आर्थिक और सामाजिक विकास स्वास्थ शिक्षा परियावरंड मनुरंजन्ड समाज पलपल और हरपल की घटनाओं का विसलेशन और आंकलन देखिये NKN न्यूज पर तैसिल, जिले, देश, प्रदेश और विश्व की खबरों का दरपन NKN News अब DD Fridish पर भी साथ ही YouTube, Facebook, Instagram, NKN News वैजसाइट, GTPL और कई केबल नैटवर्क पर देखे NKN News नेरभेग सच के साथ सच की बार इस भागती दोड़ते जिद्दगी में हम कई बार जाने अन जाने उन चीजों का शिकार हो जाते हैं कि उन्हें अपनी आदत बना लेते हैं जो हमें लब्रे समय में बड़ा नुपसान पहुंचाती है आज टेक्नलाजी और वस्ता के इस दोर में मासित ठकान एक प्रमुख कारण है जिसको मिटाने के लिए हम अपने आपको उन चीजों से जोड़ देते हैं जो लंबे समय में हमें नुपसान का कारण बन जानी है यह सच है कि मनुष एक सामाजिक प्राणी है वो समाज में व्याब दच्छाहियां और बुराहियां उसका अपनी ओरा कर्षित तो करती है अब यह सोचना आपका काम है